भाई इंटरनेट पे एक बहुत ही तगड़ी वाली डिबेट चल रही है कि पच्चीस हजार में बेस्ट फोन कौन सा है। ये चार फोन जो हैं वो सबसे ज्यादा मार्केट में मचा रहे, तो मोटोरोला है, एक पोको है, ये Nothing Phone 2a है और ये OnePlus Nord CE 4 है। अब इनमें से जो मोटोरोला है ये तो पहले ही इस Comparison से आउट हो जाता है because ये थर्टी थाउजेंड का आता है, तो ये रेंज में ही नहीं है, तो इसको बाहर करने के बाद में बचता है ये पोको वाला फोन। बट ये जो फोन है गेमिंग या फिर परफॉर्मेंस ओरिएंटेड फोन है, इसके वजह से इस फोन को सिर्फ और सिर्फ गेमर्स के लिए मैं रिजर्व करके रखना चाहूंगा। बाकी मेन जो आज के योद्धा हैं इस Comparison के वो ये दोनों फोन है भाई, Nothing Phone 2a और OnePlus का nord ce 4। पच्चीस हजार में ये दोनों फोन बहुत ही तगड़ी तगड़ी चीजें ऑफर करते हैं। बट रियल में देखते हैं कि भाई पच्चीस हजार में the best value for money phone कौन सा है, आपके जो मेहनत के पैसे हैं उसको आप किस पे खर्चा कर सकते हो, वो सारी चीजें आज जानने वाले हैं। So hey what's up guys, my name is Zaheer and this is the detailed comparison between Nothing Phone 2a versus OnePlus Nord CE 4। So let's begin. I think मुझे ये जो Poco X6 Pro है इसको भी इंक्लूड कर लेना चाहिए इस Comparison में, बट वो थोड़ा सा अनफेयर हो जाएगा because ये प्रोसेसर के मामले में, परफॉर्मेंस के मामले में किंग है भाई। तो अगर आपको बहुत ही क्रेजी लेवल प्रोसेसर चाहिए, मेन आपको सिर्फ गेम खेलना है, वो आपकी नंबर वन प्रायोरिटी है, तो भाई इस फोन की तरफ आंख बंद करके चले जाओ। इसको इसकी वजह से साइड में रखते हैं। बात करते हैं ये दोनों फोन की। जो डब्बा है ये दोनों फोन का, जैसा आप देख रहे हो नथिंग का डब्बा पतला आता है, OnePlus का डब्बा मोटा है। साथ में सौ वॉट का चार्जर, कवर और स्क्रीन गार्ड तीनों चीजें फ्री में देखने को मिलती है। ये पतला है, इसके साथ में सिर्फ केबल देखने को मिलती है, चार्जर एंड, अ, जो कवर है वो सारी चीजें आपको अलग से खरीदनी पड़ती है। तो ये बहुत बड़ा कॉस्ट ऐड होता है नथिंग के प्राइसिंग के मामले में। प्राइसिंग की बात कर रहा हूं तो eight one twenty eight G B वाले जो दोनों के वेरिएंट है, बेस वेरिएंट्स, उसके अंदर नथिंग वाला जो है वो चौबीस हजार का मिल रहा है। इसके ऊपर हजार रुपए का डिस्काउंट लगाने के बाद में ये तेईस हजार में पड़ जाता है जो बेस वेरिएंट है। ये वाला जो फोन है ये पच्चीस हजार का मिलता है, इसके ऊपर डेढ़ हजार रुपए का डिस्काउंट लगाने के बाद में साढ़े तेईस हजार रुपए में ये मिल जाएगा। एंड साढ़े तेईस हजार रुपए में आठ एक सौ अट्ठाईस जीबी वाला जो वेरिएंट है उसके अंदर उसके साथ में आपको कुछ एक्स्ट्रा खरीदने की जरूरत नहीं है, कवर, बॉक्स के अंदर चार्जर वगैरह सब कुछ साथ में मिल जाता है। वेयर इसके अंदर डेफिनेटली आपको चार्जर एंड कवर जो है एक्स्ट्रा खरीदना पड़ेगा। दोनों के अंदर जो डिस्प्ले है उसके ऊपर एक पतली सी पन्नी वाला स्क्रीन गार्ड लगा हुआ है। अब फोन्स की तरफ बढ़ते हैं प्राइसिंग के बाद। तो सबसे पहले बात करेंगे बिल्ड क्वालिटी एंड डिजाइन की। बिल्ड क्वालिटी की बात करूँ तो दोनों फोन जो है ना प्लास्टिक में बने हुए हैं and both are very very मजबूत फोन्स, ठीक है। मेरे को ये फोन थोड़ा सा अच्छा लगा मजबूती में, OnePlus वाला है। जो वेट है इसका वो 186 ग्राम का है एंड बहुत अच्छे से बैलेंस हुआ है। एंड ये जो फोन है ये भी 190 ग्राम का ही है, तो इसमें भी वेट बैलेंस में कोई दिक्कत नहीं है। बट जो बिल्ड क्वालिटी है ना वो दोनों की काफी अच्छी है। मेरे को इसकी थोड़ी सी बिल्ड क्वालिटी क्वेश्चनेबल लगती है, बट मैं तो दोनों फोन को मैंने काफी अच्छे से यूज करा है, टेस्ट करा है। मेरे को कहीं से ऐसा बिल्ड क्वालिटी में बहुत ज़्यादा इशू देखने को नहीं मिला। अच्छा, जो ये नथिंग है इसके अंदर कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन है, वेयरएज वन प्लस के ऊपर कौन सा प्रोटेक्शन है I have no idea, मैंने बहुत सर्च किया मेरे को मिला नहीं। बाकी दोनों फोन I P fifty four के साथ में आते हैं, तो हल्का फुल्का पानी का छींटा गिरेगा तो टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। लेकिन यहाँ पर वन प्लस के फोन में एक्वा टच का सपोर्ट मिलता है, तो अगर इसके ऊपर जैसे पानी वगैरह गिर जाता है इसके डिस्प्ले के ऊपर, उसके बाद भी इसका टच बहुत अच्छे से काम करता है, जो मुझे पर्सनली काफी पसंद आता है। इसके ऊपर अगर गिर जाता है तो भाई इसका टच एकदम रोने लगता है भाई, अपने आप काम करने लग जाता है। तो वो एक चीज मैं डेफिनेटली एडवांटेजियस बोलना चाहूंगा इस फोन के अंदर। बाकी डिजाइन की बात करूं तो यहाँ पर बहुत ही ज्यादा डिफरेंस है भाई डिजाइन में, जो ये बहुत ही ज्यादा यूनिक डिजाइन के साथ में आता है। एंड ये एक जो ट्रांसपेरेंट बैक पैनल और ये इंटेस्टाइन का शेप, यहाँ पर थोड़ी सा अजीब सा डिजाइन है, कुछ लोगों को बहुत पसंद आ सकता है। आ, मुझे भी ऐसा कोई ज्यादा ऐसा नहीं बोलूंगा मेरे को खराब लगा या फिर बहुत अच्छा लगा, लेकिन यूनिक तो है फॉर श्योर, आई ग्रैबिंग है भाई। वेयरएज ये जो डिजाइन है ये थोड़ा सा ट्रेडिशनल डिजाइन है, OnePlus Nord series जो था उसके टाइप का ही डिजाइन है, अच्छा लगता है। इसमें भी मेरे को कोई ऐसा प्रॉब्लम नहीं लगा, लाइक मिनिमलिस्ट डिजाइन है, ज्यादा मगजमारी नहीं। इसके अंदर ब्लू कलर भी आता है, आप वो भी देख सकते हो। वेयरएज इसके अंदर ब्लैक कलर आता है जो मुझे उतना ज्यादा वाव नहीं लगा। ये व्हाइट कलर काफी अच्छा लगता है भाई, देखने में अच्छा लगता है। एंड ये पूरा जो आउल की आईज का शेप है उसकी वजह से मतलब ओवरऑल अच्छा लगता है, ऐसा कोई ज्यादा मेरे को प्रॉब्लमेटिक नहीं लगा। बाकी जो डिजाइन है उस मामले में मेरे हिसाब से जो नथिंग वाला है वो थोड़ा सा बेटर डिजाइन लगता है कंपेयर टू this one. ये भी कहीं से खराब नहीं है। बाकी डिजाइन जो है वो बहुत ही ज्यादा सब्जेक्टिव होता है। लेकिन हाँ, जो ये नथिंग वाला है इसके अंदर भाई जो इसका बेजल्स है वो चारों साइड से बहुत ही ज्यादा यूनिफॉर्म है, इसकी वजह से बहुत ही ज्यादा मस्त दिखता है वाला phone compare to OnePlus सामने की साइड से। जो इसकी जो चिन है नीचे की वो थोड़ी सी बड़ी है, तो इसकी वजह से ना जो ये वाला फोन है वो थोड़ा सा ज्यादा यूनिफॉर्म और अच्छा लगता है दोनों में अगर कंपेयर करता हूँ तो। लेकिन एक चीज और भाई, इसके अंदर जो आपको ग्लिफ लाइट देखने को मिल जाती है एक्स्ट्रा, ये ग्लिफ लाइट की वजह से भाई थोड़ा सा एक अट्रैक्शन बढ़ जाता है इस फोन का कंपेयर टू this phone. इसके अंदर ऐसा कुछ ग्लिफ लाइट जैसा है नहीं, लेकिन यहाँ पर जो इसका फ्लैश है वो ऐसा रिंग लाइट की तरह है, बट ठीक है, ऐसा कुछ वाव फैक्टर नहीं है उसमें। बट ओवरऑल अगर बात की जाए तो दोनों भी काइंड ऑफ सिमिलर है, बहुत ज्यादा इसमें डिफरेंस नहीं है। दोनों का इन हैंड फील भी काफी अच्छा है, बट ये थोड़ा सा फोन चौड़ा फील होता है हाथ में अगर आप पकड़ते हो तो। ये वाला फोन थोड़ा सा पतला और अच्छा फील देता है हाथ में। दोनों भी काफी प्रीमियम लगते हैं, ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं लगा भाई। बाकी देखो दोनों के अंदर 6.7 इंच की स्क्रीन है, दोनों की डिस्प्ले सेम रेजोल्यूशन के साथ में आते हैं 1080p वाले, एंड दोनों काफी अमेजिंग क्वालिटी के डिस्प्ले, दोनों वन ट्वेंटी हर्ट्ज एमोलेड डिस्प्ले है। लेकिन जहां ब्राइटनेस की बात आती है, जो ये नथिंग वाला है ये 1100 निट्स की हाई ब्राइटनेस मोड के साथ में आता है और 1300 निट्स की पीक ब्राइटनेस के साथ में आता है। वेयरएज जो वन प्लस है इसके अंदर 900 निट्स की एचबीएम है हाई ब्राइटनेस मोड, लेकिन 1100 निट्स की पीक ब्राइटनेस है। तो रियल लाइफ में टेस्ट करने के बाद हल्का सा जो ये नथिंग वाला है ये ज्यादा ब्राइटर फील होता है इंडोर में, इवन हल्का फुल्का आउटडोर में भी। आउटडोर में इतना ज्यादा मेरे को फर्क नहीं फील हुआ कंपेयर टू इंडोर। अगर इंडोर में मैं एचडीआर वीडियो देख रहा था या नॉन एचडीआर वीडियो भी देख रहा था तो मेरे को हल्का सा जो नथिंग वाला ब्राइटर लग रहा था, बट इतना कोई major like earth shattering difference नहीं है, बट ठीक है। हाय, बात करूं साउंड क्वालिटी की तो यहाँ पर कहानी थोड़ी सी उल्टी हो जाती है। दोनों के अंदर स्टीरियो स्पीकर्स आते हैं। अगर मैं यहाँ पर आपको सुना दूं, ये नथिंग है, ये वन प्लस था। तो क्लियरली वन प्लस का जो स्पीकर है वो थोड़ा सा लाउड है और थोड़ा सा ज्यादा बेटर क्वालिटी का बेस वगैरह ज्यादा अच्छे से प्रोड्यूस करता है। अब उसके बाद देखो सिक्योरिटी की बात करूँ तो इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर दोनों के अंदर आता है। एंड जैसे देख रहे हो जो नथिंग का इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर है वो काफी फास्ट है। इवन जो फेस अनलॉक है वो भी काफी ज्यादा फास्ट है। इसका जो फिंगरप्रिंट स्कैनर है सिमिलरली यहाँ पर भी ये भी बहुत ज्यादा फास्ट है, ये फट से खुल जाता है। इवन जो फेस अनलॉक है इस फोन का भी वो भी काफी ज्यादा फास्ट है। तो दोनों यहाँ पर बहुत ही जबरदस्त हैं, कोई दिक्कत नहीं लगी मेरे को। दोनों के अंदर काफी सारे फाइव जी के बैंड्स हैं। हालांकि मैंने ये नोटिस करा कि इसके अंदर थोड़े से ज्यादा बैंड है, बट वो इंडिया में इतना ज्यादा काम के नहीं है, क्योंकि अगर आप इंटरनेशनल ट्रैवल करते हो तो नथिंग वाला जो फोन है वहां पर हल्का सा आपको एक फाइव जी में एडवांटेज देके जाएगा। लेकिन मैंने जितना टेस्ट किया मेरे जियो फाइव जी के साथ में नवी मुंबई में बहुत बढ़िया है, दोनों भी काफी ज्यादा फास्ट है, कोई दिक्कत नहीं होती। वाईफाई वगैरह भी काफी अच्छा चला। दोनों के अंदर कॉलिंग वगैरह मैंने काफी सारा करके देखा, कोई मेरे को शिकायत दिखने को नहीं मिला। कॉलिंग वगैरह भी दोनों की बहुत ऑसम है। हालांकि इसके अंदर नथिंग के अंदर आपको गूगल का डायलर देखने को मिलता है, वेरएज इसके अंदर आप लोग को ओ डायलर मिल जाएगा, जिसकी हेल्प से आप लोग चुपके से कॉल रिकॉर्ड कर सकते हो, जो यहाँ पर पॉसिबल नहीं है भाई। वो एक टोन तो बजेगी ही कॉल रिकॉर्डिंग के टाइम पे, तो ये एक एक्स्ट्रा एडवांटेज वन प्लस के अंदर देखने को मिल जाता है। वाइड वाइन का सपोर्ट वगैरह आपको देखने को मिल जाता है, ज्यादा टेंशन लेने की वहां पर जरूरत नहीं है भाई, मल्टीमीडिया का सॉर्टेड है भाई। अब उसके बाद बढ़ू बैटरी की तरफ, तो यहाँ पर काफी बड़ा डिफरेंस है भाई। साढ़े पांच हजार एम एच की बैटरी आती है वन प्लस के अंदर, वेरएज जो नथिंग है इसके अंदर पांच हजार एम एच की बैटरी आती है। और जो प्रोसेसर है स्नैपड्रैगन सेवन जेन थ्री, ये फोर नैनोमीटर पर बना हुआ है। इसका जो प्रोसेसर है वो है डायमेंसिटी सेवेंटी टू हंड्रेड, ये भी फोर नैनोमीटर पे बना हुआ है। एंड जितना मैंने यूज करा भाई, both are amazing in terms of battery life. और जो नथिंग ने जी फाड़ लेवल की ऑप्टिमाइजेशन करी है ना भाई, बैटरी लाइफ बहुत ही तगड़ी आपको इसके अंदर देखने को मिलेगी। लाइक मैंने जितना यूज करा मेरे को ऑलमोस्ट आठ आठ घंटे का स्क्रीन ऑन टाइम ये वाला नथिंग वाला फोन देके जा रहा है। वेरस ये जो फोन है ये भी आराम से एट प्लस आवर्स का स्क्रीन ऑन टाइम दे जाएगा। तो अगर आप दोनों को साइड बाय साइड यूज करते हो ना तो डेफिनेटली एक हल्का सा एडवांटेज, पांच सौ एम एच का एडवांटेज आपको जो वन प्लस वाला है इसके अंदर देखने को मिल जाएगा। लेकिन वो चीज जो है ना वो फिलअप कर देता है भाई ये नथिंग वाला अपने जो ऑप्टिमाइजेशन है उसकी हेल्प से। इसकी बैटरी लाइफ भी काफी अच्छी लगी, लेकिन इसकी बैटरी लाइफ अनदर लेवल की है भाई। प्लस इसके अंदर आप सौ वाट का चार्जर बॉक्स के अंदर मिल जाता है, जो बहुत ही ज्यादा इस फोन को फास्ट चार्ज कर देगा। और इस फोन के अंदर से 45 वाट का फास्ट चार्जिंग देखने को मिलता है, तो वो कंपैरेटिवली स्लो है, वो भी आपको अलग से खरीदना पड़ेगा। तो एडवांटेज तो डेफिनेटली वन प्लस की तरफ जाता है। तो battery life and charging time दोनों के मामले में वन प्लस ज्यादा सुपीरियर डिवाइस यहाँ पर माना जाएगा। अब अगर कैमरास की तरफ बढ़ू तो दोनों के अंदर 50-50 मेगापिक्सल के मेन कैमरास आते हैं ओआईएस के साथ में, और एक एक्स्ट्रा कैमरा आता है बेसिकली अल्ट्रा वाइड जो आठ मेगापिक्सल है वन प्लस के अंदर, लेकिन जो नथिंग है उसके अंदर पचास मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड है। और फ्रंट फेसिंग की बात करूँ तो बत्तीस मेगापिक्सल का नथिंग में फ्रंट फेसिंग कैमरा है, और जो वन प्लस है उसमें सोलह मेगापिक्सल का फ्रंट फेसिंग कैमरा है। मैं आपको यहाँ पर पहले दिखा दूं भाई, तो सबसे पहले जब आउटडोर में मैं फोटो ले रहा हूँ तो मेरे को ना हल्का सा जो सैचुरेशन है वो नथिंग के अंदर ज्यादा देखने को मिल रहा है, जैसे आप देख रहे हो। एंड मेरे को ऐसा लगता है ना कि भाई जो डायनेमिक रेंज है वो भी नथिंग की थोड़ी सी बेटर लगी मेरे को यहाँ पर, बट जो वन प्लस है उसकी फोटो काफी ज्यादा सॉलिड निकल के आई है। लाइक कंसिस्टेंसी वन प्लस की थोड़ी सी ज्यादा है। अगर आप डायनेमिक रेंज की बात करोगे तो यहाँ पर देखो ये आपको आइडिया लगेगा कि भाई डायनेमिक रेंज के मामले में हल्का सा नथिंग जो है ना बहुत ज्यादा फर्क नहीं है भाई, बट जो ओवरऑल कलर्स है, सेचुरेशन है, वहां पर ऐसा कुछ बहुत ज्यादा मेजर डिफरेंस नहीं मेरे को देखने को मिल रहा है। बट जो अल्ट्रा वाइड है, हालांकि 50 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड है नथिंग के अंदर, और जो वन प्लस है उसमें 8 मेगापिक्सल है, उसके बावजूद भी भाई ये 50 मेगापिक्सल वाले को एकदम प्यार से टक्कर दे दे रहा है, विच इज वेरी वियर्ड भाई। मेरे को ऐसा लगता है ना कि इसका 8 मेगापिक्सल वाला अल्ट्रा वाइड उसके 50 मेगापिक्सल वाले से भी ज्यादा बेटर है, विच इज वियर्ड भाई डेफिनेटली। आप देख रहे हो ये अल्ट्रा वाइड है। बाकी पोर्ट्रेट की जहां बात आती है तो देखो वन प्लस के अंदर सिर्फ वन एक्स में पोर्ट्रेट ले सकते हो, एंड वहां पर भाई क्लियरली जो वन प्लस है वो बहुत ज्यादा ऐसा शाइन नहीं कर रहा है, लेकिन उसके अंदर खराबी नहीं है। अगर आप बाल वगैरह देखते हो तो जो वन प्लस वाला है कंपेयर टू नथिंग वो काइंड ऑफ सिमिलर ही है, ऐसा बहुत ज्यादा डिफरेंस नहीं है। जो कटआउट है बैकग्राउंड का उसके अंदर मेरे को नथिंग थोड़ा सा लाइक थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक लग रहा है कहीं कहीं पे, जैसे आप देख रहे हो तो इसका जो हेयर के पास कटआउट है वो नथिंग में बहुत खराब हो गया है, बट जो स्किन टोन है वो थोड़ा सा पिंकिश टाइप और वार्म टाइप की है ना, नथिंग में थोड़ा सा ज्यादा अच्छा दिखता है। बट ऐसा कुछ मेजर डिफरेंस मेरे को नहीं लगा यहाँ पर। हालांकि अगर मेरे को आप बोलोगे ना तो नो नॉनसेंस की जहाँ बात आएगी वहां पर है ना भाई जो वन प्लस है वो बाजी मारता है। नथिंग को भी काफी ज्यादा काम करने की जरूरत है पोर्ट्रेट मोड पे। अब फ्रंट फेसिंग कैमरे की बात करूँ तो यहाँ पर भी मैं बोलूंगा कि I think OnePlus better है भाई, क्लियरली। आप देखो यहाँ पर देखो शार्पनेस देख लो, जो डिटेल्स है वो देख लो, कोई यहाँ पर Comparison ही नहीं है। हालांकि जो ओवरऑल इमेज है ना, जैसे यहाँ पर आप जो डार्कर एरिया देखोगे ना तो वो वहां पर नथिंग ने ज्यादा ब्राइट किया है, बट ओवरऑल अगर बात की जाए डिटेल्स एंड सारी चीजें मिलाकर तो आपको हल्का सा ना वन प्लस का इमेजेस जो है वो थोड़ा सा ज्यादा बेटर लगेंगे। बाकी ये कुछ वीडियोस भी गाइस आप लोग देख लो।
सो गाइस देखो ये 4K में बन रही है, 4K 30 FPS में दोनों भी फ़ोन से वीडियो, कुछ इस तरह की वीडियो बन जाती है। अभी मैं थोड़ा चल के दिखाता हूँ आपको, स्टेबिलिटी का आइडिया लगेगा। And look at the focusing भाई। तो कुछ ना ये जो है गाइस ये टेन एटी पी में है, तो यहाँ पर जब टेन एटी पी में शिफ्ट करता हूँ तो आपको एक आइडिया लगेगा स्टेबलाइजेशन वगैरह में कैसा इंप्रूवमेंट आया है उसके बारे में। सो देख लो गाइस। अब देखो ये जो है ये टेन एटी पी में है अल्ट्रा वाइड कैमरे से, कुछ इस तरह की वीडियो अल्ट्रा वाइड कैमरे से आप लोग बना सकते हो अगर आप लोग अल्ट्रा वाइड से शूट करते हो तो। हालांकि नथिंग के अंदर फोर के भी है, जैसे कि ये जो वीडियो है इसमें नथिंग में फोर के में हो रही है एंड वन प्लस में टेन एटी पी है। कुछ इस तरह की वीडियो क्वालिटी है भाई। ये जो वीडियो है ये फ्रंट फेसिंग कैमरे से रिकॉर्ड हो रहा है, दोनों भी टेन एटी पी में ही रिकॉर्ड कर पा रहे हैं। कुछ इस तरह की वीडियो दोनों भी कैमरे से बन जाती हैं। मैं थोड़ा चल रहा हूँ तो आपको स्टेबिलिटी, ऑडियो क्वालिटी, सारी चीज़ों का अंदाज़ा इसी वीडियो से लग जाना चाहिए गाइस। Let me know आपको इन दोनों में से कौन सा फ़ोन ज़्यादा पसंद आ रहा है।
मैंने जितना वीडियो वगैरह बनाया तो वीडियो के मामले में मेरे को ऐसा लगता है ना कि नथिंग वाला थोड़ा सा ज़्यादा बेटर परफॉर्म कर रहा है। बट ओवरऑल अगर कैमरास की बात करूँ तो यहाँ पर नथिंग बहुत अच्छा कैमरा लेकर आया है, लेकिन वन प्लस ने ना भाई कंसिस्टेंसी रखी है। वन प्लस ऐसा अपने आप को एक लेगेसी ब्रांड प्रूव कर रहा है। यहाँ पर बोलता नो नॉनसेंस है भाई, जो है देख लो आपको मिल रहा है, एकदम प्रॉपर कंसिस्टेंसी है, सब कुछ अच्छा मिल जाएगा आपको, कोई भी चीज़ ओवर the top नहीं मिलेगी। लेकिन नथिंग बोल रहा है हम आपको कुछ फोटोज बहुत अच्छी देंगे, लेकिन कुछ फोटोज में हम बहुत ज्यादा कॉम्प्रोमाइज करेंगे, तो ऊपर नीचे ऊपर नीचे हो रहा है। बट अगर आप मुझसे पूछते हो तो I think nothing को भी थोड़ा सा और ज्यादा काम करने की जरूरत है। यहाँ पर कैमरास के मामले में both are kind of equal, मैं यहाँ पर टाई दूंगा, किसी को एक्स्ट्रा एडवांटेज मैं यहाँ पर नहीं दूंगा, बट दोनों के कैमरास भाई बहुत अमेजिंग है। पच्चीस हजार के हिसाब से दोनों भी क्रेजी लेवल है। बट पोर्ट्रेट के मामले में डेफिनेटली जो वन प्लस है वो थोड़ा सा बेटर है compare to Nothing. But OnePlus के अंदर अगर टू एक्स मोड भी होता तो ज्यादा बेटर पोर्ट्रेट निकाल देता वन प्लस वाला, ये मेरा मानना है भाई। अब बढ़ते हैं परफॉर्मेंस की तरफ एंड यहाँ पर काफी बड़ा डिफरेंस है भाई। परफॉर्मेंस के मामले में स्नैपड्रैगन सेवन जेन थ्री आता है भाई वन प्लस के अंदर, whereas Dimensity seventy two hundred Pro जो हमको इस नथिंग में देखने को मिलता है। जितना मैंने यूज करा both are very very powerful, ऐसा मैं खराब नहीं बोलूंगा। सबसे पहले तो मैं आपको बेंचमार्क दिखा देता हूँ। सबसे पहले एन टू टू में भाई क्लियरली जो वन प्लस है वो आठ लाख स्कोर कर रहा है यहाँ पर, ये सात लाख भी नहीं पहुंचा नथिंग वाला। एंड एक और बहुत बड़ी चीज, जो वन प्लस इसके अंदर यूएफएस थ्री पॉइंट वन है, वेराज इसके अंदर यूएफएस टू पॉइंट टू स्टोरेज आती है। बट यहाँ पर अगर मैं आपको दिखाऊं राइट स्पीड में definitely OnePlus is better, but read speed में पता नहीं क्यों वन प्लस ने बहुत स्लो रीड स्पीड दिया है कंपेयर टू एट हंड्रेड एमबीपीएस, यहाँ पर दो सौ अट्ठारह ही है। गीक बेंच की बात करूँ तो यहाँ पर भी जो मल्टी कोर स्कोर है वहां पर वन प्लस ने ज्यादा बेटर परफॉर्म करा है। एंड पंद्रह मिनट तक के सीपीयू थ्रॉटलिंग टेस्ट किया है यहाँ पर, तो यहाँ पर जो एवरेज जिप स्कोर है वो वन प्लस का बेटर है, लेकिन जो स्टेबिलिटी है वो नथिंग की ज्यादा बेटर यहाँ पर निकल के आई है। एंड मैंने जब वाइल्ड लाइफ स्ट्रेस टेस्ट किया तो वहां पर दोनों भी नाइनटी नाइन परसेंट है स्टेबिलिटी के मामले में, लेकिन जो लूप स्कोर है वहां पर वन प्लस का ज्यादा है। So overall in on paper देखा जाए तो OnePlus is far superior in terms of performance भाई। एक तो बेटर प्रोसेसर है, साथ में फास्टर स्टोरेज भी देखने को मिल जाती है। बट रियल लाइफ की जहां बात आती है, अगर वहां पर जितना मैंने यूज करा ऐसा ऐप ओपनिंग में मेरे को ऐसा मेजर डिफरेंस देखने को नहीं मिलता है, जैसे आप देख रहे हो यहाँ पर। बट प्रॉब्लम ये है ना कि नथिंग वाला बहुत सारे टाइम पे ऐसा जिटर क्रिएट कर देता है और ऐसा लैग मार देता है फोन, ठीक है। इसकी वजह से ये फोन थोड़ा सा स्लो और थोड़ा सा जिटरी फील होता है कंपेयर टू this one. ये कहीं पे भी ज्यादा लैग वगैरह का फील मेरे को दिया नहीं और कहीं पे भी ऐसा अननेचुरल जिटर फील नहीं दिया, जो मेरे को काफी अच्छा लगा। लाइक देखो अभी ये देखो बंदा है, देखो डबल टैप किया, कितने देर बाद इसका कैमरा चालू हुआ। वैसे इसके अंदर डबल टैप वाला फीचर ही नहीं है, लेकिन ऐसा करके मैं तुरंत ही कैमरा चालू कर सकता हूँ, कितना फास्ट खुला है। डेफिनेटली जो डेली लाइफ में अगर आप यूज करते हो ना तो वहां पर वन प्लस ज्यादा बेटर परफॉर्म करता है। Even in the gaming department आपको वन प्लस ज्यादा बेटर गेमिंग एक्सपीरियंस देके जाएगा कंपेयर टू नथिंग भाई। जो इसका यूएफएस टू पॉइंट टू स्टोरेज है वो डेफिनेटली इसको क्रिपल करके रखा है। इवन जो प्रोसेसर है वो इसका ज्यादा पावरफुल है। तो परफॉर्मेंस डिपार्टमेंट में भी clearly OnePlus is the winner here. But अब बढ़ूं सॉफ्टवेयर की तरफ तो यहाँ पर भाई काफी डिफरेंस है। पहले ऑक्सीजन ओएस जो था वो बहुत ही ज्यादा चुम्मेश्वरी था, उसके बाद वो थोड़ा खराब हुआ, बट अब फिर से बहुत अच्छा हो गया है। बट यहाँ पर जो इनका सॉफ्टवेयर आता है ये काफी तगड़ा है भाई, और काफी तगड़ा इसके अंदर एनिमेशन है। जो एक एक एनिमेशन देख रहे हो आप लोग बहुत स्मूथ और बहुत ही क्रेजी लेवल फील होता है, एक महंगा फोन का फील देता है कंपेयर टू वन प्लस भाई। वन प्लस का सॉफ्टवेयर भी काफी अच्छा है, काफी बग फ्री है, लेकिन इसके अंदर एक दो मैंने ब्लोटवेयर्स नोटिस करे हैं। एड वगैरह तो अभी भी नहीं है, उसका टेंशन नहीं है, लेकिन ब्लोटवेयर्स एक दो इसके अंदर जब नया नया फोन अनलॉक किया था या फिर सेटअप किया था, तब मैंने इसके अंदर देखा था, जो इसके अंदर बिल्कुल भी नहीं है। ये क्लीन सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस है, ये भी काफी क्लीन है भाई। वो सिर्फ तीन एप्लीकेशन थे, वो आप लोग अनइंस्टॉल कर सकते हो बहुत ईजिली। उसके अलावा भाई दोनों काफी क्लीन सॉफ्टवेयर है, काफी अच्छे हैं। सॉफ्टवेयर अपडेट पॉलिसी की बात करूँ तो यहाँ पर वन प्लस वाला टू प्लस थ्री ईयर्स का सॉफ्टवेयर अपडेट प्रॉमिस कर रहा है, वेरस जो ये नथिंग वाला है ये थ्री प्लस फोर ईयर्स का सॉफ्टवेयर अपडेट प्रॉमिस कर रहा है। तो ज्यादा बेटर आपको ज्यादा लंबे टाइम तक के सॉफ्टवेयर सपोर्ट नथिंग के अंदर देखने को मिल जाएगा। लेकिन जो ओवरऑल सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस है वहां पर अगर इसके अंदर बग्स नहीं होते और जो वो अनवांटेड जिटर्स नहीं होते ना, तो ये फोन बहुत ही क्रेजी होता सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस में। लाइक इमेजिन करो आप लोग, आप रोड पे जा रहे हो, रोड बहुत ही स्मूथ है, इतना स्मूथ है कि आप अपनी गाड़ी सौ के स्पीड में चला सकते हो, हंड्रेड किलोमीटर पर आवर। लेकिन फिर बीच में सौ मीटर का पैच आ जा रहा है, वो एकदम ही खड़बुड़ा है, एकदम ही बेकार है, तो वहां पर आपको गाड़ी को बीस की स्पीड में चलाना पड़ जा रहा है, ठीक है। वो एनालॉजी इस फोन के ऊपर बहुत ज्यादा अच्छे से फिट होती है। वेरस जो इसका सॉफ्टवेयर है वो भी बहुत अच्छा है, बट उसका रोड का क्वालिटी, जो ओवरऑल रोड का क्वालिटी है, वहां पर सिर्फ आप नाइनटी की स्पीड में कंटिन्यूअसली चला सकते हो, बीच में खड़बुड़ नहीं है, बीच में टूटा हुआ नहीं है। ये एनालॉजी इस फोन के ऊपर ज्यादा अच्छे से फिट बैठ रही है। बेसिकली ये जो फोन का सॉफ्टवेयर है वो इसके जितना स्मूथ नहीं है, लेकिन ऐसा एक्स्ट्रा बीच बीच में एकदम टूटा हुआ रोड, एकदम खराब रास्ता वाला हिसाब किताब भी नहीं है। तो इसके वजह से ये वाला फोन का जो सॉफ्टवेयर है वो अभी के टाइम पे ज्यादा बेटर है। आज जो डेट है मैं आपको बताऊं, बाईस अप्रैल दो हज़ार चौबीस चल रहा है, ठीक है। उसके हिसाब से ये कंप्लीटली अपडेटेड है, ऐसा नहीं है कि पुराना अपडेट मैं चला रहा हूं एंड उसके अंदर इशू है। पहले बहुत ज्यादा इशू था, गेमिंग बहुत ही बेकार चलती थी, जिटर्स वगैरह बहुत ज्यादा थे, वो बहुत हद तक लाइक नाइंटी परसेंट कम हो चुके हैं। उसके बावजूद भी भाई ये वाला फोन ज्यादा बेटर परफॉर्म करता है सॉफ्टवेयर के मामले में। तो ये चीज यहाँ पर मैंने क्लियरली नोटिस कर ली है। अच्छा, हैप्टिक्स की बात करूँ तो दोनों काइंड ऑफ सिमिलर ही है, काफी अच्छी क्वालिटी के हैप्टिक मोटर्स है दोनों में, ज्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है यहाँ पर भी, ठीक है। कुछ एक्स्ट्रा चीजों की बात करते हैं। पहले इसके अंदर आपको जैसा ये ग्लिफ लाइट वगैरह देखने को मिल जाती है, वो किसी किसी को यूजफुल लगती है, मुझे पर्सनली इतना कुछ खास यूजफुल लगी नहीं भाई, तो उसकी क्या ही बात करें। वेरस जो ये फोन है इसके अंदर भाई इन लोग ने अलर्ट स्लाइडर नहीं दिया, वो एक बहुत बड़ा मिस मेरे को लगा। लेकिन हाँ, आयर ब्लास्टर है जो काफी ज्यादा यूजफुल लगता है मेरे को, कभी कभार काफी काम आता है। बाकी उसके अलावा देखो एक चीज मैं क्लियरली बता दूं, वन प्लस की तारीफ हो रही है, इसका मतलब ये नहीं कि वन प्लस ने पैसा दिया है भाई, खुद के पैसे से फोन खरीदा, बिल्कुल स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है, ठीक है। दिमाग अपना एकदम क्लियर रखो इस मामले में, ठीक है। जितना मैंने टेस्ट करा है उस बेसिस पर मैं ये बता पा रहा हूँ कि क्लियरली जो ये OnePlus Nord CE 4 है ये पच्चीस हजार में दी बेस्ट डिवाइस है भाई, मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ। ओवरऑल होलसम पिक्चर पेंट करी जाए जहां पर, तो वहां पर ये फोन सबसे बेस्ट फिट बैठता है, अच्छी ब्रांड वैल्यू है। अगर आप पोको से कंपेयर करते हो या फिर मोटोरोला से कंपेयर करते हो या नथिंग से कंपेयर करते हो तो वन प्लस की ब्रांड वैल्यू भी ज्यादा है एंड यहाँ पर आपको सारे जो एस्पेक्ट है वो भी बहुत अच्छे देखने को मिलते हैं। तो इसके वजह से ओवरऑल ये एक कंप्लीट फोन निकल कर एंड ये जो Comparison था इसका विनर भी मैं इसी फोन को बनाना चाहूंगा। अगर आपको बहुत तगड़ी गेमिंग करनी है तो वहां पर अगेन मैं बोलूंगा Poco X six is a better device भाई, no doubt in that. But अगर आपको थोड़ा सा फ्लॉन्टिंग ज्यादा करनी है और थोड़ा सा बेटर सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस चाहिए, then वहां पर डेफिनेटली जो ये नथिंग है वो अपना जलवा बिखेरता है। बट वही जैसे मैंने बताया भाई, सौ की स्पीड में जा रहे हो लेकिन जो सौ मीटर का पैच है वो वहां पर आपको बीस की स्पीड करनी पड़ेगी, वो हिसाब किताब इस फोन का है भाई। उसके अलावा फोन तो भाई दमदार है ये वाला भी। देखो जो ये वाला फोन है लोग इसको भी कंपेयर कर रहे हैं, लेकिन भाई ये फोन तीस हजार के प्राइस में चले आता है, पांच हजार रुपए का डिफरेंस आ जाता है। इसकी वजह से मैंने इसको इसके अंदर डाला नहीं, लेकिन अगर मैं इसको इसके अंदर डालता हूँ इनके Comparison में तो यहाँ पर आपको कुछ चीजें ज्यादा बेटर देखने को मिल जाती है। लाइक इसके अंदर वायरलेस चार्जिंग मिल जाती है, आई पी सिक्सटी एट मिल जाता है, मेटल बॉडी देखने को मिल जाती है। मेन तो यही फर्क है भाई बड़े बड़ी चीजों में। बाकी प्रोसेसर तो इसका भी स्नैपड्रैगन सेवन जेन थ्री है, इतना ज्यादा मैटर नहीं करता क्योंकि फोन बहुत ज्यादा फास्ट एंड फ्लूइड है।
हाँ एक चीज़ है, जो ये फ़ोन है वन प्लस, इसके अंदर एन एफ सी नहीं है भाई, जो इसके अंदर हमको देखने को मिल जाता है। तो अगर आप लोग कॉन्टैक्टलेस पेमेंट करते हो तो वहाँ पर ये वाला फ़ोन उतने अच्छे से काम नहीं करेगा भाई।
बट ओवरऑल अगर पच्चीस हजार का स्ट्रिक्ट बजट है ना भाई, तो definitely go with this phone by OnePlus Nord CE 4। And I hope आपको क्लैरिटी मिल गई होगी भाई पच्चीस हजार में आपको कौन सा फोन लेना चाहिए। बाकी इतना ही था इस वीडियो में, आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। Thank you so much for watching this video guys, bye bye.